Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए आज हम बात करेंगे जो आपका RRC ग्रुप डी है और देखिए यहाँ पर हमने पांच ऐसे आपके जोन लिए हैं जिसमें अगर हम बात करें तो आपके यहाँ पर टोटल कितने आपकी जो पास कैंडिडेट है, फिर यहाँ पे देखिए फेल कैंडिडेट है, फिर कितने यहाँ पे अपेयर्ड जो कैंडिडेट है, उसके बाद देखिए तो यहाँ पे जो पीईटी के लिए जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट करे गए थे, उसके बाद आपकी अटेंडेंस और पासिंग का मार्क्स। तो देखिए फाइव ऐसे जोन यहाँ पर हमने लिए हैं जिसमें अगर हम बात करें तो पासिंग आपका अटेंडेंस, इसके बाद जो आपका यहाँ पर दो हज़ार अट्ठारह की डीवी की कट ऑफ थी वो यहाँ पर कितनी गई थी, उसके बाद फाइनली कट ऑफ देखें तो वो यहाँ पर कितनी जाएगी। तो पहले यहाँ पर अगर हम देखें तो आपका देखिए यहाँ पर पहले आता है गुवाहाटी जोन और गुवाहाटी जोन में देखें तो टोटल पास कैंडिडेट देखिए आपकी है यहाँ पर चार हज़ार चार सौ बीस और उसके बाद टोटल फेल कैंडिडेट देखें तो दो हज़ार तीन सौ सतासी यहाँ पर टोटल फेल कैंडिडेट है। अपियर्ड की बात करें तो यहाँ पर छः हज़ार आठ सौ सात कैंडिडेट आपकी है। उसके बाद कॉल फॉर पीईटी देखें तो यहाँ पर देखिए कॉल फॉर पीईटी यानी कि सात हज़ार आठ सौ छिहत्तर कैंडिडेट यहाँ से पीईटी के लिए शॉर्टलिस्ट हुए थे। अटेंडेंस की बात करें तो एट्टी सिक्स परसेंट यहाँ का अटेंडेंस बनना। पासिंग की बात करें तो पासिंग का जो परसेंटेज बनना वो आपका बनना है गुवाहाटी जोन में फिफ्टी सिक्स परसेंट। फिर इसके बाद देखिए यहाँ अगर हम बात करें आपके सिकंदराबाद जोन की तो सिकंदराबाद जोन देखिए तो यहाँ पे देखिए टोटल पास कैंडिडेट हैं आपके चौदह हज़ार छः सौ छप्पन। इसके बाद देखिए फेल कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे जो फेल कैंडिडेट है वो है छः हज़ार एक सौ छः। और इसके बाद अगर हम देखें तो अटेम्प्ट यहाँ से जो पीईटी कैंडिडेट है यानी कि आपके अपेयर्ड कैंडिडेट हैं वो है बीस हज़ार सात सौ बासठ। फिर देखिए कॉल फॉर पीईटी की बात करें तो यहाँ पर जो डीवी के लिए आपका फाइनली पीईटी के लिए जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे तो वो है आपके यहाँ पर जो आपके पीईटी के लिए यहाँ पर बुलाए गए तो वो है चौबीस हज़ार पाँच सौ छियानवे। अटेंडेंस की बात करें तो एट्टी फोर परसेंट यहाँ पर अटेंडेंस बना और पासिंग की बात करें तो सिक्सटी परसेंट यहाँ पे आपका अटेंडेंस बना। फिर देखिए भुवनेश्वर जोन की बात करें तो भुवनेश्वर जोन में अगर हम देखें तो आपका यहाँ पर देखिए टोटल अगर हम पास की बात करें तो तीन हज़ार तीन सौ इक्यावन कैंडिडेट यहाँ से पासिंग हुए। टोटल फेल की बात करें तो दो हज़ार दो सौ कैंडिडेट यहाँ से फेल हुए। और इसके बाद अपेयर्ड यानी कि देखिए आपके जो कैंडिडेट ने पीईटी को अटेम्प्ट किया तो पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यानवे कैंडिडेट जो आपके इक्यावन कैंडिडेट थे उन्होंने पीईटी को अटेम्प्ट किया है। और इसके बाद अगर कॉल फॉर पीईटी देखें तो छः हज़ार सात सौ तीस कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट हुए थे फॉर पीईटी के लिए। अटेंडेंस की बात करें तो एटी टू परसेंट यहाँ पे अटेंडेंस बना है और पासिंग का परसेंटेज बात करें तो यहाँ पे फोर्टी नाइन जो है वो आपका यहाँ पर परसेंटेज बना है। फिर देखिए चेन्नई जोन की बात करें तो चेन्नई जोन में आपका यहाँ पर देखिए टोटल जो पासिंग बनना है वो बनना है तेरह हज़ार आठ सौ सैंतालीस। टोटल फेल की बात करें तो छः हज़ार पाँच सौ अठहत्तर यहाँ से टोटल फेल कैंडिडेट है। और अपेयर्ड यानी कि देखिए आपके जो पीईटी को अटेम्प्ट किए हैं वो यहाँ पर है बीस हज़ार चार सौ पच्चीस कैंडिडेट। और कॉल फॉर पीईटी की बात करें तो तेईस हज़ार चार सौ तिरसठ यहाँ पे पीईटी के लिए कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुआ। अटेंडेंस की बात करें तो एटी सेवन परसेंट यहाँ पे अटेंडेंस बना। पासिंग की बात करें तो पासिंग का परसेंटेज यहाँ पे बना है फिफ्टी नाइन परसेंट।
फिर डब्ल्यू आर मुंबई जोन यानी कि अहमदाबाद जोन देखिए तो यहाँ पे टोटल जो आपके पास कैंडिडेट है वो है अट्ठारह हज़ार तीन सौ सैंतालीस। टोटल फेल कैंडिडेट देखिए तो पाँच हज़ार बारह कैंडिडेट यहाँ से टोटल फेल कैंडिडेट होगा। अपेयर्ड की बात करें यानी कि जो आपके यहाँ पे कैंडिडेट पीईटी को अटेम्प्ट किए हैं तो वो है तेईस हज़ार पाँच सौ उनसठ। और इसके बाद पीईटी के यहाँ पर अगर हम बात करें शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट तो आपके सत्ताईस हज़ार चार सौ उनतालीस है। अटेंडेंस की बात करें एटी फाइव परसेंट यहाँ पे अटेंडेंस बनाए और पासिंग की बात करें तो सिक्सटी सिक्स परसेंट यहाँ पर आपका पासिंग बनाए। फिर देखिए पांचों जोन में अगर हम देखें तो यहाँ पे जो अटेंडेंस का परसेंटेज है वो यहाँ पर कितना बनना है, तो पहले आता है आपका देखिए गुवाहाटी जोन। गुवाहाटी जोन देखिए तो 86 परसेंट आपका यहाँ पे पासिंग अटेंडेंस बना है और सिकंदराबाद देखिए तो 84 परसेंट यहाँ पे अटेंडेंस रही है। भुवनेश्वर जोन देखिए तो 82 परसेंट और चेन्नई जोन की बात करें तो 87 परसेंट। फिर आपका यहाँ पर आता है डब्ल्यू आर मुंबई जोन यानी कि अहमदाबाद जोन, तो यहाँ पे जो आपका अटेंडेंस बना है वो बना है एटी फाइव परसेंट। फिर देखिए अगर हम जोन वाइज यहाँ पर देखें कि कितने कैंडिडेट यहाँ से पासिंग का परसेंटेज है वो कितना बनना है, तो पहले आता है देखिए आपका गुवाहाटी जोन और गुवाहाटी जोन में यहाँ पे जो पासिंग का परसेंटेज है वो है फिफ्टी सिक्स और सिकंदराबाद की बात करें तो सिक्सटी परसेंट यहाँ से आपका पासिंग का जो परसेंटेज है। भुवनेश्वर जोन देखिए तो फोर्टी नाइन परसेंट है और चेन्नई जोन देखिए तो fifty nine percent. W R Mumbai zone देखिए तो यहाँ पे आपका पासिंग का परसेंट बना एट्टी सिक्स परसेंट। फिर देखिए यहाँ अगर हम बात करें आपका 2018 में जो डीवी के लिए कैंडिडेट यहाँ पर पीईटी का उनका जो कटाव गया था, उसके बाद जो डीवी के लिए यहाँ पर कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे तो उनका यहाँ पर कटाव है वो उसमें अंतर जो है वो कितना यहाँ पर बनना है। तो पहले देखिए तो आपका यहाँ पर देखिए गुवाहाटी जोन है, इसमें अगर हम देखें तो आपका ये पीईटी के लिए जो आपका यहाँ पर कटाव गया था वो है। फिर इसके बाद आगे हम देखें तो यहाँ पर देखिए पीईटी के लिए जो कटाव गया था ये आपका यहाँ पर कटाफ है जनरल का 77.09 और एससी का 67.39 और यहाँ पर एसटी कटाफ है 57.07 और इसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर ओबीसी का आपका कटाफ है। फिर आता है यहाँ पर डीवी का कटाफ और डीवी देखें तो यहाँ पर जो कटाफ है वो देखिए यहाँ पर अंतर देखने को मिल रहा है थ्री पॉइंट आपका फोर फोर और एससी की बात करें तो एससी में यहाँ पर जो अंतर देखने को मिला है डीवी में वो है फोर पॉइंट आपका थ्री थ्री सेवन मार्क्स का। उसके बाद अगर हम देखें तो एससी का यहाँ पर जो कटाफ है वो है फाइव पॉइंट फाइव नाइन का। इसके बाद आता है एसटी के यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी है और यहाँ पे जो आपका मार्क्स देखने को मिल रहा है अंतर वो है फाइव पॉइंट आपका टू नाइन। यानी कि देखिए जो कटाफ आपका यहाँ पर जनरल कैटेगरी है, उसके बाद यहाँ पर जो आपका कटाफ है एससी कैटेगरी, तो इसमें अंतर जो है वो कम देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर आपकी देखिए जो ओबीसी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी, तो यहाँ पर दोनों ही कैटेगरी का जो कटाफ है इसमें अंतर जो है वो काफ़ी देखने को मिल रहा है। फिर बात करें अगर हम यहाँ पर आपके देखिए सिकंदराबाद जोन की, तो यहाँ पर जो सिकंदराबाद जोन के लिए फाइनली जो आपका यहाँ पर पीईटी के लिए कटाफ गया था वो देखिए यहाँ पर कितना गया था। तो पहले अगर हम देखें तो जनरल का गया था fifty seven point three eight, SC के गया forty six point three eight, ST cut off गया फोर्टी थ्री पॉइंट आपका फाइव सेवन है, ओबीसी का कटाफ यहाँ पर गया fifty two point four six, EWS देखिए फोर्टी पॉइंट आपका फोर जीरो यहाँ से कटाफ देखने को मिला। देखिए पीईटी के लिए यहाँ पर जो कटाफ गया था वो आपका गया था जनरल में sixty nine point seven nine, SC में गया था fifty nine point nine six, ST में गया फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स और फाइनली यहाँ ओबीसी में गया था सिक्सटी फाइव पॉइंट आपका सिक्स नाइन।
2018 फिफ्थ डीवी का यहाँ पे जो CUTOFF है वो देखने को मिला था। अंतर की बात करें तो जनरल में जो अंतर है वो देखिए आपका यहाँ पे डीवी में जो अंतर है वो है 0.94 का, यानी कि देखिए जो मार्क्स यहाँ पर कैंडिडेट के जनरल कैटेगरी में 0.94 भी ज़्यादा थे पीईटी से, उनका भी सिलेक्शन यहाँ देखने को मिला था। फिर आता है आपका एससी कैटेगरी, और एससी कैटेगरी देखें तो 2.62 का यहाँ पर अंतर है वो देखने को मिला था। इसके बाद आता है यहाँ पर एसटी कैटेगरी। एसटी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे जो अंतर हो गया वो है थ्री पॉइंट आपका फाइव फोर मार्क्स का। और फिर आता है यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी तो वन पॉइंट आपका सिक्स सेवन मार्क्स का अंतर है वो देखने को यहाँ पर मिला था। फिर देखिए भुवनेश्वर जोन की बात करें तो यहाँ पे जो पीईटी के लिए CUTOFF गया था 2019 में, अभी आपका यहाँ पे जो कैंडिडेट पीईटी के लिए शॉर्टलिस्ट हुआ तो जनरल में गया 66.49, एससी में गया 49 पॉइंट आपका 13, एसटी में यहाँ पे CUTOFF गया 44.13, ओबीसी का गया 58.36, ए डब्ल्यू एस की बात करें तो 48.77 यहाँ पे आपका मार्क्स देखने को मिला था। देखिए पीईटी की बात करें 2018 में यहाँ पे जो CUTOFF गया था वो देखिए जनरल में यहाँ पर गया था आपका 73.86, इसके बाद एससी में 60 पॉइंट आपका 82 है और यहाँ पर एसटी का 55 पॉइंट आपका 83 और ओबीसी का यहाँ पर जो CUTOFF है वो है सिक्स आपका 69.13। और 2018 में डीवी में अंतर अगर हम बात करें तो जनरल में जो अंतर देखने को मिला था वो था 1.08 मार्क्स का और एससी में यहाँ पर जो अंतर था वो था आपका 2.43 का। और इसके बाद देखिए तो यहाँ पर आपका आता है एसटी कैटेगरी 3.34 मार्क्स का था और इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पे ओबीसी का जो आपका CUTOFF है वो यहाँ पर अंतर जो है वो है 2.01 मार्क्स का। चेन्नई जोन की बात करें तो चेन्नई जोन में देखिए यहाँ पर जो आपका 2019 में पीईटी के लिए CUTOFF गया है और इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपका देखिए 2019 में अगर हम जनरल की बात करें तो 60 पॉइंट आपका 95 है और एससी की बात करें तो 49.89, एसटी की बात करें तो यहाँ से जो CUTOFF गया वो है 43.58, ओबीसी में CUTOFF गया 55.65, ईडब्ल्यूएस में गया 40। और इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए जो आपका पीईटी के लिए CUTOFF गया था यहाँ पर 2018 में, तो ये आपका देखिए यहाँ पर जनरल का है 71.53 और इसके बाद एससी में 61.56 और एसटी में 55.32 और ओबीसी में यहाँ पर जो CUTOFF था वो 68.6 आपका 3 था। अठारहवीं यहाँ पे डीवी जो है वो देखने को मिली थी चेन्नई जोन में, तो यहाँ पे जो अंतर है वो देखिए अठारहवां जो आपकी नंबर की डीवी आई थी इसमें जो अंतर है वो आपका जनरल में 1.11 मार्क्स का और एससी में 1.0 मार्क्स का। और एसटी देखिए तो यहाँ पर एसटी में जो आपका मार्क्स था वो था 4 पॉइंट आपका 84 और इसमें अगर हम देखें तो ओबीसी कैटेगरी में सबसे कम अंतर देखने को मिला था 0 पॉइंट आपका 5 मार्क्स का। फिर देखिए यहाँ अगर हम बात करें आपके डब्ल्यू आर मुंबई जोन यानी कि अहमदाबाद जोन की, तो पहले यहाँ पे पीईटी का CUTOFF देखें तो पीईटी का जो CUTOFF गया था वो आपका देखिए जनरल में गया 62 पॉइंट आपका 67, एससी में गया 50.81, एसटी में यहाँ पर जो CUTOFF वो है 49.18, ओबीसी में गया 58.43, एस ई डब्ल्यू एस में यहाँ पे जो CUTOFF है वो है 51 पॉइंट आपका 66। इसके बाद पीईटी का जो CUTOFF गया था वो देखिए यहाँ पर गया था जो जनरल में आपका था seventy one point eight six, S C में गया sixty point eight five, S T में गया fifty seven point eight five और ओबीसी में गया sixty six point seven seven. दो हज़ार अट्ठारह में डीवी में अंतर देखने को मिला था तो जनरल में यहाँ पे जो अंतर देखने को मिला था वो था फाइव पॉइंट आपका ज़ीरो सिक्स और इसके बाद एस सी देखें तो फाइव पॉइंट वन फाइव और एस टी देखें तो सेवन पॉइंट आपका ज़ीरो थ्री और यहाँ पर अगर हम देखें तो ओबीसी में यहाँ पे जो कटाफ है वो आपका देखिए सिक्स पॉइंट थ्री नाइन है। फिर आगे हम देखें तो यहाँ पे जो तेरहवीं नंबर की डीवी आई थी वो भी देखिए आपका यहाँ पर जो मार्क्स है उसमें भी काफ़ी अंतर देखने को मिला था। फिर अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए आपका जो कटाफ है उसमें यहाँ पर जो अगर हम बात करें कि आपका यहाँ पर डीवी के लिए जो कटाफ है वो यहाँ पर कैटेगरी वाइज कितना बढ़ सकता है, तो इसमें अगर हम देखें तो पहला आपका देखिए जनरल कैटेगरी आएगा और जनरल कैटेगरी देखें तो यहाँ पर ज़्यादातर जो ऐसे कैंडिडेट है जो आपके अदर कैटेगरी वाले जनरल कैटेगरी में फाइट करेंगे, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो आपका यहाँ पर जो परसेंट कॉम्पिटिशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा और उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर अंतर है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। फिर भी अगर हम देखें तो यहाँ पर जो अंतर है वो आपका देखिए जो अगर हम लेके चले तो आपका फोर से सिक्स मार्क्स यहाँ पे रहे जो अंतर वो देखने को मिलेगा आपका जनरल कैटेगरी में। और ये आपका अगर हम देखें तो प्लस टू मार्क्स भी यहाँ पर आपका ऐड होने के चांसेस रहेंगे, जो प्लस टू मार्क्स है वो भी आपका यहाँ पर बढ़ने के चांसेस रहेंगे आपकी जनरल कैटेगरी। फिर आता है ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर भी आपका जो मार्क्स है वो फाइव से यहाँ पर सेवन मार्क्स तक जो है वो बढ़ने के चांसेस रहेंगे। इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर भी प्लस टू मार्क्स आपका होने के चांसेस है, जो या तो आपका प्लस टू मार्क्स यहाँ से कम हो सकता है या प्लस टू मार्क्स आपका ज़्यादा हो सकता है, लेकिन प्लस टू यहाँ से हम लेके ही चलेंगे। फिर आपका आता है E W S category. E W S देखिए तो यहाँ पर भी आपका जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपका मार्क्स है वो फोर से यहाँ पर फाइव मार्क्स तक बढ़ने के चांसेस रहेंगे। तो इतना ही आपका देखिए यहाँ पर अगर जनरल कैटेगरी है तो आपका फोर से सिक्स मार्क्स यहाँ पर कट ऑफ से ज़्यादा है तो बिल्कुल चांसेस रहेंगे आपके सिलेक्शन होने के। ओबीसी देखें तो यहाँ पर जो आपका मार्क्स है वो आपका फाइव से सेवन मार्क्स तक भी ज़्यादा है तो भी आपका सिलेक्शन रहेगा। उसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर आपका अगर मार्क्स बनना है प्लस फोर से भी कुछ ज़्यादा है तो भी आपके चांस रहेंगे यहाँ सिलेक्शन होने के। ई डब्ल्यू एस में आपका यहाँ पर बनना फोर से फाइव मार्क्स तो भी आपके यहाँ पर चांस रहेंगे सिलेक्शन होने के। और इसमें अगर हम देखें तो माइनस टू भी चांस रहेंगे होने के, लेकिन अगर हम देखें तो यहाँ पे जो कटाफ है वो बढ़ती हुई आपको दिखाई देगी, क्योंकि अगर हम देखें तो ओबीसी कैटेगरी के ज़्यादातर कैंडिडेट ने यहाँ से जो आपका क्वालिफाई किया, पीईटी के ज़्यादातर आपको कैंडिडेट मिलेंगे ओबीसी कैटेगरी के। इसके बाद अगर हम देखें तो एससी कैटेगरी आती है और एससी कैटेगरी देखें तो यहाँ पे जो अंतर है वो आपको काफ़ी कम देखने को मिलेगा। लगभग अगर हम देखें तो फोर से यहाँ पर फाइव मार्क्स भी आपको जो है वो भी कम हो जाएगा, यानी कि थ्री मार्क्स तो है वो भी आपका यहाँ से बढ़ने के चांसेस रहेंगे और इससे ज़्यादा यहाँ पर चांसेस नहीं रहेंगे। अगर आपका बढ़ेगा तो फोर से फाइव मार्क्स या फिर आपका देखिए थ्री मार्क्स ही यहाँ पे जो अंतर है वो देखने को मिलेगा।
एसटी की बात करें तो एसटी में यहाँ पर जो CUTOFF है वो आपका देखिए यहाँ पर थोड़े चांस रहेंगे, सिक्स से आपका सेवन हो सकता है, यहाँ पर आपका एट मार्क्स, तो इतना ही यहाँ पर रहेगा और इससे ज़्यादा यहाँ बढ़ने के चांसेस भी नहीं है। आपके माइनस टू हो सकता है लेकिन यहाँ प्लस वन होने के चांसेस आपके नहीं रहेंगे। तो इतना यहाँ पर जो CUTOFF बनना है, कोई भी आपका जोन हो, देखिए पाँचों जोन की बात कर रहे हैं, अगर इतना यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो CUTOFF है वो बढ़ने के चांसेस हैं, लेकिन उसमें भी अगर हम देखें तो यहाँ पर जो अदर जो आपके जोन है तो उसमें यहाँ पर जो और भी ऐसे जोन है जिसमें वैकेंसी आपकी काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि शॉर्टलिस्ट जो कैंडिडेट है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उसमें अगर हम देखें तो यहाँ पे जोन वाइज जो
बेटा ही क्या है?
तो इतना यहाँ पर देखिए अगर हम बात करें तो आपको अलग-अलग यहाँ पर जो एक-एक जोन की यहाँ पर डिटेल देंगे तो उसमें पूरा आपको CUTOFF बताएंगे कि किसके बाद आपका जो पीईटी के बाद यहाँ फाइनली डीवी का CUTOFF वो यहाँ पर कितना बढ़ सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा हमारा वीडियो आपको कैसा लगा।